आज हम आप लोगों के लिए tgt biology 2013 का पेपर लेकर के आए हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कला गहन में भरा हुआ तरल कहलाता है। कला गहन में भरा हुआ तरल क्या कहलाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन सही होगा इसमें डी वाला, इंडोलिम्फ कहलाता है। यानी कला गहन में भरा हुआ तरल इंडोलिम्फ कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूफोरबिया हिरसुटा में पुष्पक्रम होता है। यूफोरबिया हिरसुटा में पुष्पक्रम कैसा होता है? तो आंसर सही होगा इसमें बी वाला, साइथियम प्रकार का होता है। यूफोरबिया हिरसुटा में पुष्पक्रम या इन्फ्लोरेसेंस साइथियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या होती है। जब टर्नर सिंड्रोम हो जाता है तो गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है? आंसर सही होगा इसमें से बी, 45 होती है, 45। टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी? 45 होती है। और टर्नर सिंड्रोम ऐसी स्त्रियों में होता है जिनमें लिंग गुणसूत्रों में केवल एक्स गुणसूत्र उपस्थित होता है, केवल एक्स, और एक ही उपस्थित होगा तो एक यानी 46 होते हैं तो 45 रह जाएंगे। इसीलिए क्या कहा गया है कि 45 होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धंसे हुए रंध्र पाए जाते हैं। धंसे हुए रंध्र किस में पाए जाते हैं? जलोद्भिद, समोद्भिद, मरुद्भिद, इनमें से किसी में नहीं। तो आंसर सही होगा इसमें से सी वाला, धंसे हुए रंध्र मरुद्भिद में पाए जाते हैं। आपको बता दें कि मरुद्भिद पौधों का मुख्य लक्षण पत्तियां छोटी छोटी होंगी, स्केली होंगी, एपिडर्मिस मोटी होगी, क्यूटिकल से ढकी होगी, धंसे हुए रंध्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रिफिकेशन, इंप्रेशन और कंप्रेशन प्रकार हैं। किसके प्रकार हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, fossils, bacteria, spores, virus. Answer सही होगा इसमें पहला फोसाइल्स या जीवाश्म के प्रकार होते हैं। फोसाइल्स अथवा जीवाश्म के। आपको बता दें कि पृथ्वी पर किसी समय जीवित रहने वाले अति प्राचीन सजीवों के जो परिरक्षित अवशेष होते हैं या कह लीजिए कि चट्टानों पर उनके जो अवशेष छप जाते हैं उन्हें ही जीवाश्म कहा जाता है। जीवधन अस्म अर्थात पत्थर यानी जीवाश्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैलेनोग्लासस का लार्वा है। बैलेनोग्लासस का लार्वा कौन सा होगा? तो हम सभी लोग जानते हैं बैलेनोग्लासस का लार्वा होगा टोर्नेरिया लार्वा, टोर्नेरिया लार्वा। और इसकी खोज सन 1850 ईस्वी में जे मुलर के द्वारा की गई थी, जे मुलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन मोनोऑक्साइड मनुष्य के लिए हानिकारक है क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड मनुष्य के लिए हानिकारक है क्योंकि पूछा गया है, तो आंसर सही होगा इसमें सी वाला, क्योंकि ऑक्सीजन की तुलना में हीमोग्लोबिन से ज़्यादा लगाव होता है इसको, इसीलिए ये हानिकारक होती है, यानी 210 गुना ज़्यादा घुलनशील होती है ये, और परिणाम स्वरूप यह ऑक्सीजन से अत्यधिक हानिकारक होते हैं और ऑटोमोबाइल्स, सिगरेट, ईंधन के अपूर्ण भंजन से ये उत्पन्न हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, हार्डमानिया में उत्सर्जन होता है। हार्डमानिया यानी excretion in Herdmania takes place by, उत्सर्जन होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन सही होगा इसमें सी, न्यूरल ग्रंथि के द्वारा हार्डमानिया में उत्सर्जन होता है। और कई जगहों पर आपको पहला वाला ऑप्शन भी सही बताया गया होगा, सही लिखा होगा, लेकिन हमारे हिसाब से न्यूरल ग्रंथि के द्वारा होगा। तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ना तो प्राक केंद्रीय है ना ही सुकेंद्रीय है। प्राक केंद्रीय यानी प्रोकैरियोटिक, सुकेंद्रीय यानी यूकैरियोटिक। तो आंसर सही होगा इसमें डी वाला, टीएमवी यानी टोबैको मोज़ेक वायरस। और टोबैको मोज़ेक वायरस की खोज इवानोव्स्की के द्वारा की गई थी। कब? तो सन अठारह सौ बानबे ईस्वी में की गई थी और इसको क्रिस्टल के रूप में सन 1985 में स्टैनले ने प्राप्त किया था, स्टैनले ने। और यह तंबाकू के पौधे पर पत्तियों में मोज़ेक रोग उत्पन्न करता है, मोज़ेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया के प्रमुख दांत होते हैं। फ्यूनेरिया के प्रमुख दांत पूछा गया है, तो आंसर इसमें सही होगा पहला, आर्थोडॉन्ट प्रकार के होते हैं, आर्थोडॉन्ट प्रकार के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कथन सत्य है? इनमें से कौन सा कथन सत्य होगा? तो आंसर इसमें सही होगा पहला, पत्ती की क्रांच आंतरिक संरचना सी फोर पौधों में पाई जाती है, ये वाला ऑप्शन सही है। आपको बता दें कि सी फोर पौधों के अंतर्गत गन्ना, मक्का, ज्वार या सारगम है, मोंथा है, चौलाई है इत्यादि फसलें आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन विश्व प्रसिद्ध पुरा वनस्पति शास्त्री है? तो हम सभी लोग जानते हैं प्रोफेसर बीरबल साहनी विश्व प्रसिद्ध पुरा वनस्पति शास्त्री हैं और इन्होंने लखनऊ में Birbal Sahni institute of palaeobotany की स्थापना भी की। कहाँ पर? लखनऊ में। किस चीज़ की? Birbal Sahni institute of palaeobotany की स्थापना। और Birbal Sahni national academy of sciences Bharat के अध्यक्ष और इंटरनेशनल बॉटनिकल कांग्रेस स्टॉकहोम के मानद अध्यक्ष भी रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस्ट्रुलेशन के समय हैंसन्स नोड का निर्माण होता है, किसमें होता है? तो पक्षियों में होता है, बर्ड्स में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया के नियंत्रण के लिए कौन सी मछली प्रयोग में आती है? मलेरिया का नियंत्रण कंट्रोल किस मछली के द्वारा होता है, किसके प्रयोग के द्वारा होता है? आंसर सही होगा इसमें बी, गैम्बूसिया, गैम्बूसिया के द्वारा होता है। आपको बता दें कि मलेरिया के नियंत्रण के लिए गैम्बूसिया मछली का प्रयोग होता है और यह मछली मलेरिया फैलाने वाले मादा एनाफ्लीज या अन्य मच्छर की प्रजातियों के लार्वा को खा जाती है, इस तरह से रक्षा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड क्या है? तो आंसर इसमें सही होगा बी वाला, extra chromosomal genetic material of bacterium होता है ये, यानी जीवाणु के अतिरिक्त गुणसूत्रीय अनुवांशिक पदार्थ होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस टेरिडोफाइट में इलेटर पाए जाते हैं? In which of the following pteridophytes elater are present? Answer सही होगा इसमें से सी, इक्विसिटम में इलेटर पाए जाते हैं, यानी जो इक्विसिटम टेरिडोफाइट है इसके स्पोर्स में स्पून के आकार के इलेटर होते हैं और यह स्पोर्स के डिस्पर्सल में सहायक होते हैं, उनको बिखेरने में सहायक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक के टैडपोल लार्वा में नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ होता है। टैडपोल लार्वा में तो कौन सा होगा? मेढक के टैडपोल लार्वा की बात की गई है। आंसर सही होगा इसमें बी वाला, अमोनिया होता है, अमोनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलने लूप पाया जाता है, हेलने लूप किसमें पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें डी वाला, वृक्क में या किडनी में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित लवक की झिल्ली होती है, हरित लवक की झिल्ली कैसी होती है? तो द्विपरती होती है, डबल लेयर्ड होती है हरित लवक की झिल्ली। आपको बता दें कि हरित लवक की इन झिल्लियों के अंदर मैट्रिक्स होता है और इस मैट्रिक्स के अंदर कला तंत्र का बना ग्रेना होता है, ग्रेना, और ग्रेना में प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय क्रिया होती है और शेष भाग पीटिका अथवा स्ट्रोमा कहलाता है, स्ट्रोमा। आपको बता दें कि क्लोरोप्लास्ट अथवा हरित लवक ये जगह होती है जहां पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है, यानी इसी के अंदर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका श्वसन गुणांक एक से कम नहीं होता है? नहीं कहा गया है, ये चीज जरूर ध्यान देंगे। तो किसका श्वसन गुणांक एक से कम नहीं होगा? आंसर सही होगा इसमें से पहला वाला, कार्बोहाइड्रेट का श्वसन गुणांक एक से कम नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, लैमार्कवाद का आधार है, लैमार्कवाद का आधार क्या है? तो आंसर सही होगा इसमें से उपार्जित लक्षणों की वंशागति, इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स, ये लक्षण है, यानी डी वाला ऑप्शन सही होगा। और आपको बताते चलें कि सन 1809 ईस्वी में लैमार्क की किताब फिलोसफिक जूलॉजिक, लैमार्क की पुस्तक का नाम फिलोसफिक जूलॉजिक में ये प्रकाशित हुआ, जो जीवितों के उपार्जित लक्षणों की वंशागति के रूप में प्रसिद्ध भी हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइकेन एक अच्छे सूचक हैं। Lichens are good indicator of, किसके अच्छे सूचक हैं? तो वायु प्रदूषण के, एयर पोल्यूशन के अच्छे सूचक होते हैं लाइकेन अथवा शैक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में कौन सी कपाली तंत्रिका संवेदी तथा चालक दोनों होती हैं? संवेदी भी और चालक भी। Which of the following cranial nerves in the man is both sensory and motor? Answer सही होगा इसमें से सी, त्रिधारा, त्रिधारा, ट्रेजेमिनल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु जिनमें एक सिरे पर गुच्छे में कसाब होते हैं कहलाते हैं। एक सिरे पर गुच्छे में कसाब हैं तो क्या कहलाएंगे? आंसर सही होगा पहला, लोफोट्राइकस कहलाते हैं, लोफोट्राइकस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से प्रकार की कोशिकाएं स्पंज में भोजन का संचय करती हैं? स्पंज में भोजन का संचय, तो थीसोसाइट्स वाली जो कोशिकाएं होती हैं ये स्पंज में भोजन का संचय करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोसिस्टम में प्रमुख ऊर्जा का स्रोत होता है। The primary source of energy is and ecosystem is, प्रमुख ऊर्जा का स्रोत क्या होगा? तो आंसर सही होगा पहला, सूर्य की रोशनी अथवा सनलाइट प्रमुख ऊर्जा का स्रोत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसमें अलैंगिक प्रजनन जेम्मा द्वारा होता है? जेम्मा द्वारा पूछा गया है, तो आंसर सही होगा इसमें बी, मार्केंसिया में अलैंगिक प्रजनन जेम्मा द्वारा होता है। और आपको बता दें कि इसके थैलस के डार्सल परत पर जेम्मा कब बनता है, जिसके अंदर जेम्मा होती है जो नए पौधे को जन्म देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक जलीय जाति है? Which of the following is an aquatic species? Answer सही होगा इसमें लास्ट वाला, रिक्सिया फॉलोटेंस एक जलीय जाति होती है, एक्वेटिक, सॉरी एक्वेटिक स्पीसीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी आकार के गुणसूत्र होते हैं। वी आकार के गुणसूत्र कहा गया है तो मेटासेंट्रिक होते हैं। वी आकार के गुणसूत्र को मेटासेंट्रिक कहा जाता है। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें मुख्यतः परिमुख दांत पाए जाते हैं? परिमुख दांत किसमें पाए जाते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें सी, मॉसेस में। मॉसेस में परिमुख दांत पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सफेद जंग रोग होता है। सफेद जंग रोग, white rust disease is caused by.
आंसर सही होगा इसमें सी एल्ब्यूगो से होता है, एल्ब्यूगो से, और ये एल्ब्यूगो को सिस्टोपस भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की दंश कोशिका से निकलने वाला विषैला द्रव है। जो हाइड्रा है उसमें जो दंश कोशिकाएं होती हैं उनसे निकलने वाला विषैला द्रव क्या होता है? तो आंसर सही होगा पहला हाइपोटॉक्सिन होता है, हाइपोटॉक्सिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्प के रूप में पौधों के द्वारा हुई पानी की हानि को कहते हैं। यानी वाष्प बनकर, भाप बनकर जब पौधों से पानी उड़ जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो हम सभी लोग जानते हैं, छोटे क्लासों से पढ़ते आए हैं कि वाष्प के रूप में पौधों के द्वारा हुई पानी की हानि वाष्पोत्सर्जन कहलाती है, ट्रांसपिरेशन कहलाती है। तो आंसर सही होगा इसमें सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरगोश का गर्भकाल है। खरगोश का गर्भकाल कितना है? तो आंसर से होगा डी, 28 से 32 दिन होता है खरगो, खरगोश का गर्भकाल। और खरगोश का औसत गर्भकाल अगर देखा जाए तो 31 दिन होता है। औसत की अगर बात की जाए, अलग-अलग प्रजाति और अलग-अलग देशों में पाए जाने वाले खरगोशों में अलग-अलग थोड़ा सा ये हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में गैस्ट्रुलेशन पूरा होता है। गैस्ट्रुलेशन की बात की गई है तो आंसर सही होगा इसमें से पहला और दूसरा दोनों, यानी ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोमेस्टेक्स में अवस्कर द्वार बटा होता है। यूरोमेस्टेक्स में पूछा गया है तो आंसर सही होगा इसमें सी, कार्पोडियम, यूरोडियम और प्रोडक्टियम में बटा होता है। कार्पोडियम, यूरोडियम और प्रोडक्टियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका विभाजन के दौरान टोपी कोशिका बनती है। टोपी कोशिका यानी कैप सेल्स बनती हैं। किसमें बनती हैं? तो ऊडोगोनियम में बनती हैं, ऊडोगोनियम में। और ऊडोगोनियम का थैलस हरा, बहुकोशिकीय और फिलामेंटस होता है। और फिलामेंट जो होता है ये शाखान्वित नहीं होता है, फिलामेंट अपने छोर पर जुड़ा हुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबूदाना प्राप्त किया जाता है। साबूदाना किससे प्राप्त किया जाता है? तो बहुत से लोग जानते हैं, जो लोग नहीं पढ़े वही नहीं जानते होंगे। साबूदाना साइकस से प्राप्त किया जाता है। और कौन से पौधे थे? साइकस रेवोल्यूटा नामक पौधे से प्राप्त किया जाता है, साइकस रेवोल्यूटा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसका तना पर्व संधि और पर्व में बटा हुआ होता है या विभाजित होता है? तो आंसर से होगा सी, इक्विसिटम का तना पर्व संधि और पर्व में बटा हुआ। तो और आपको बता दें कि इक्विसिटम को हॉर्स टेल भी कहा जाता है, हॉर्स टेल भी कहते हैं। यह ज्वाइंटेड फर्न भी कहा जाता है, ज्वाइंटेड फर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीनिया सेजिनेटा टीनिया सोलियम से भिन्न है क्योंकि इसमें अनुपस्थित होता है। क्या अनुपस्थित होता है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें पहला, तुंडक या रोस्टलम की अनुपस्थिति के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीट वर्म किस कृमि का दूसरा नाम है?
तो पिन वर्म का दूसरा नाम सीट वर्म होता है, चाहे आप सीट वर्म कहें चाहे पिन वर्म कहें। नेक्स्ट है, अंतरांगों की अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला तंत्र है। अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला तंत्र तो क्या होगा? स्वायत्त या ऑटोनॉमिक होता है, ऑटोनॉमिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेगुमिनेसी कुल आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके सदस्य उत्पादन करते हैं। किस चीज का उत्पादन करते हैं? तो आंसर सही होगा डी, दालों का उत्पादन करते हैं, दालों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैडमियम प्रदूषण का संबंध किस बीमारी से है? कैडमियम प्रदूषण का संबंध, तो आंसर सही होगा इसमें से बी, इटाई इटाई बीमारी से है। यानी कैडमियम प्रदूषण जो होता है ये इटाई इटाई नामक बीमारी से संबंधित है और यह बीमारी हड्डी की बीमारी होती है, हड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कोशिकांग डिक्टियोसोम नाम से भी जाना जाता है? डिक्टियोसोम नाम से भी जानते हैं कौन से कोशिकांग को? तो डी वाला गॉल्जी बॉडी को डिक्टियोसोम भी कहा जाता है और इसकी खोज कैमिलो गॉल्जी ने, कैमिलो गॉल्जी ने की थी। इन्हीं के नाम पर इसको गॉल्जी बॉडी भी कहा जाता है और इसको कोशिका का ट्रैफिक पुलिस भी कहते हैं, कोशिका का ट्रैफिक पुलिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कवक डबल रोटी बनाने में प्रयोग की जाती है? तो हम सभी लोग जानते हैं ईस्ट कवक का प्रयोग डबल रोटी या ब्रेड बनाने में किया जाता है। और उदाहरण के रूप में कौन से ईस्ट का? तो सैक्रोमाइसिस सेरेविसी, सैक्रोमाइसिस सेरेविसी का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कोलियोडॉन का अंतः कंकाल बना होता है। स्कोलियोडॉन का अंतः कंकाल किसका बना होता है? तो उपास्थि का बना होता है या कार्टिलेज का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कप के आकार का हरित लवक पाया जाता है। कप शेप्ड क्लोरोप्लास्ट किसमें पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, क्लेमाइडोमोनास में पाया जाता है, क्लेमाइडोमोनास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फंजिया का साधारण नाम है। फंजिया का साधारण नाम कुकुरमुत्ता कोरल होता है, मशरूम कोरल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक विषाणु जीवाणु पर आक्रमण करता है तब परपोषी में प्रवेश करने वाला पदार्थ होता है, क्या होगा? आंसर से होगा बी, नाभिकीय अम्ल होता है या न्यूक्लिक एसिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे सूक्ष्म प्रोटीन युक्त संक्रमण करने वाला कण कहलाता है। सूक्ष्म संक्रमण करने वाला कण कौन सा है? प्रोटीन युक्त हो तो आंसर सही होगा इसमें से पहला प्रियॉन्स कहलाता है। प्रियॉन्स के बारे में जानने के लिए मेरे चैनल से वीडियो को देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन खाने योग्य कवक है? खाने योग्य कवक का नाम बताना है तो एगेरिकस। एगेरिकस खाने योग्य कवक होता है और इसे गील फंजाई भी कहा जाता है। गील फंजाई, इसमें विटामिन व प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाल वाले स्तनधारी जंतु होते हैं। नाल वाले स्तनधारी, तो आंसर से होगा बच्चे देने वाले होते हैं, वायु परस होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमेटोफोरस एक विशेष प्रकार की परिवर्तित जड़ें हैं जो मदद करती हैं। तो सभी लोग जानते हैं निमेटोफोर किसमें मदद करते हैं, रेस्पिरेशन में, श्वसन में मदद करते हैं। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। और ये प्रकार की जड़ें दलदली भूमि में जो पौधे उगते हैं उसमें पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेबेकुलेटेड अंतस्त्वचा पाई जाती है। ट्रेबेकुलेटेड अंतस्थ त्वचा, आंसर सही होगा इसमें बी, सिलेजिनेला में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में कपाली तंत्रिकाओं की संख्या होती है। मेढक में कपालीय तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है बताना है। तो आंसर सही होगा इसमें से कौन सा आंसर सही होगा बी, दस। और आपको बता दें कि कपाली तंत्रिकाओं की संख्या बारह जोड़ी होती है, लगभग में बारह जोड़ी। कहीं-कहीं बुक में आपको दूसरे आंसर भी मिल सकते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को अच्छे से देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाओं में सुफनर के बिंदु दिखाई देते हैं। सुफनर के बिंदु मलेरिया के कारण दिखाई देते हैं, मलेरिया के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणु भोजी है। जीवाणु भोजी एक विषाणु जो जीवाणु को संक्रमित करता है उसे जीवाणुभोजी अथवा बैक्टीरियोफेज कहा जाता है। हिंदी में जीवाणुभोजी, अंग्रेजी में बैक्टीरियोफेज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन से उदाहरण ग्रेमिनी कुल के हैं? ग्रेमिनी कुल के कौन से उदाहरण हैं ये बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं और ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, जियामेज और ट्रिटिकम वल्गेर, ये ग्रेमिनी कुल के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नास्टाक एक प्रकार का है। Nostoc is a type of क्या है? तो नील हरित शैवाल होता है, ब्लू ग्रीन अलगी होता है। अगर आप लोग ब्लू ग्रीन अलगी के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों के कायांतरण में कौन सा हार्मोन सहायक है? कौन सा हार्मोन सहायक होगा? बी वाला, एक डाइसोन। एक डाइसोन हार्मोन कीटों के कायांतरण में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पक्षी में पेक्टिन अनुपस्थित होता है? ऐसा कौन सा पक्षी है जिसमें पेक्टिन अनुपस्थित है, एब्सेंट है? आंसर सही होगा इसमें से सी, कीवी पक्षी में अनुपस्थित होता है। और आपको बता दें कि कीवी जो होता है पक्षी, इसमें पेक्टिन नामक जो प्रोटीन है ये नहीं पाई जाती है और यह एक पॉलीसेकेराइड है। पेक्टिन कबूतर, मोर व कौवा जैसे पक्षियों में पाया जाता है और पेक्टिन चिड़ियों के आंख में भी पाया जाता है, जबकि कीवी में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सै के दो मुख्य घटक हैं।
सैक के दो मुख्य घटक तो हम सभी लोग जानते हैं कौन से होंगे, शैवाल और कवक, ये दोनों सैक के मुख्य घटक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौना नर पाया जाता है। बौना नर, आंसर सही होगा इसमें से डी, उडोगोनियम में बौना नर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजांड जिसमें अंडद्वार एक सिरे पर होता है जबकि निभाग और नाभिक दूसरे सिरे पर होता है, कहलाता है, क्या कहलाएगा? तो आर्थ्रोट्रॉपस कहलाता है, आर्थ्रोट्रॉपस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घोंघे के गतिशील शुक्राणु कहलाते हैं। घोंघे के गतिशील शुक्राणु यूपाइरीन कहलाते हैं, यूपाइरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूमेटिक हड्डियां पाई जाती हैं। Pneumatic bones are found in, किसमें पाई जाएंगी? तो कबूतर में पाई जाती हैं, पाइजन में पाई जाती हैं, यानी कह लीजिए पक्षियों में पाई जाती हैं, ये भी हम कह सकते हैं, क्योंकि न्यूमेटिक हड्डियां जो होती हैं ये अंदर से खोखली होती हैं और हड्डी के भार को कम करने के लिए खोखली होती हैं ताकि पक्षी जो होते हैं वो उड़ सकें, उड़ने में सहायता के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म में सबसे अच्छी तरह से सुरक्षित रहता है? सबसे अच्छी तरह से, आंसर होगा पहला परागकण या पॉलन ग्रेन्स। नेक्स्ट है, वॉलवॉक्स एक है। वॉलवॉक्स क्या है? सामूहिक रूप या कॉलोनिकल फॉर्म होता है। नेक्स्ट है, अर्धसूत्री विभाजन की किस अवस्था में क्रॉसिंग ओवर होती है? किस अवस्था में क्रॉसिंग ओवर होगी? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला प्रोफेज फर्स्ट अवस्था में क्रॉसिंग ओवर होती है। इस क्वेश्चन को और अच्छे से आप लोग देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल संवहन तंत्र किसका लक्षण है? किसका लक्षण होगा जल संवहन तंत्र? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, इकाइनोडर्मस में जल संवहन तंत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्सीनिया से होता है। पक्सीनिया से क्या होता है? तो पहला होगा जंग रोग या रस्ट डिसीज पक्सीनिया से हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित उदाहरणों में से किसमें विषम बीजाणुकता पाई जाती है? किसमें विषम बीजाणुकता पाई जाती है बताना है। तो आंसर सही होगा इसमें से डी, सिलेजिनेला एवं मार्सिलिया में विषम बीजाणुकता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिटमस प्राप्त किया जाता है। लिटमस किससे प्राप्त किया जाता है? तो हम सभी लोग जानते हैं लाइकेन अथवा सैक से लिटमस प्राप्त किया जाता है। और आपको बता दें कि यह मुख्यतः रॉसेला, लिकेनोरा, पार्मेलिया आदि प्रकार के जो लाइकेन होते हैं इनसे प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइट्स इस नाम से भी जाने जाते हैं। ब्रायोफाइट्स को पादप जगत का उभयचर भी कहा जाता है, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम भी कहा जाता है। सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनिलिडा का विशिष्ट लक्षण है। कौन सा विशिष्ट लक्षण है? तो नेफ्रिडिया जो होते हैं ये विशिष्ट लक्षण होते हैं एनिलिडा में। नेक्स्ट है, सिट्रस कैंकर रोग उत्पन्न होता है किसके कारण? सिट्रस कैंकर रोग तो जेंथोमोनास सिट्राई के द्वारा उत्पन्न होता है। बी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारियल के फल में खाने वाला भाग है। नारियल का फल है, खाने वाला भाग कौन सा होगा? भ्रूणपोष होता है, इंडोस्पर्म होता है। बी वाला ऑप्शन सही होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंखीय परागकण पाए जाते हैं। पंखीय परागकण किसमें पाए जाते हैं? तो पाइनस में पंखीय परागकण उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैवाल साहचर्य पाया जाता है। शैवाल साहचर्य साइकस की कॉरलॉइड जड़ में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सूक्ष्मजीव नाइट्रोजन स्थिरीकरण में मुख्य भूमिका निभाता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण में पूछा गया है तो कौन सा निभाएगा? आंसर सही होगा इसमें से पहला राइजोबियम सूक्ष्मजीव, ये दलहनी फसलों की जड़ों में पाया जाता है और नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जावा मानव का अन्य नाम है। जावा मानव का दूसरा नाम क्या है पूछा गया है, तो आंसर इसमें से होगा डी वाला, ए और बी दोनों नाम होते हैं। पिथेकेंथ्रोपस इरेक्टस और होमो इरेक्टस ये दोनों नाम जावा मानव के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य होगा? चार ऑप्शन सामने दिए गए हैं और ऑप्शन इसमें से होगा पहला, विषाणु में प्रोटीन परत यानी प्रोटीन कोट कैप्सोमियर के बने होते हैं, ये वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा के मुख्य घटक हैं। अम्लीय वर्षा के मुख्य घटक कौन से होंगे? तो सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल अम्लीय वर्षा के मुख्य घटक होते हैं। ऑप्शन से होगा पहला वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद। तो ये सभी लोग जानते हैं ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद पायरुविक एसिड या पायरुविक अम्ल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कशेरुकी में हृदय स्पंदन होता है। कशेरुकी में हृदय स्पंदन पूछा गया है। आंसर सही होगा इसमें से बी, मांसपेशियों के द्वारा होता है, मांसपेशियों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला आजार फैलता है। काला आजार किसके द्वारा फैलता है? तो फ्लेबोटोमस के द्वारा फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्राणु का परिपक्वन होता है। शुक्राणु का परिपक्वन किसके द्वारा होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से कौन सा सही होगा? पहला इपीडिडाइमस, इपीडिडाइमस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम कीट की रेशम ग्रंथियां किसका रूपांतरण हैं? किसका होंगी? सी वाला ऑप्शन, लार ग्रंथियों का रूपांतरण है, सैलिवरी ग्लैंड का रूपांतरण होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी का दंत विन्यास है। हाथी का दंत विन्यास कितना होता है? तो आंसर कौन सा सही होगा इसमें? हाथी का दंत विन्यास, देखिए मेरे हिसाब से इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है।
आपका हिसाब क्या कहता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, हड्डियों से जुड़ी हुई सारी पेशियां होती हैं। हड्डियों से जुड़ी हुई सारी पेशियां केवल रेखित पेशियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोमेरुलर निस्पंदन में समानता नहीं होता है। क्या नहीं होता है? निष्पंदन में क्या नहीं होगा? आंसर सही होगा इसमें से डी, ग्लोमेरुलर निस्पंदन में समानता एल्ब्यूमिन नहीं होता है, एल्ब्यूमिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कीट के जीवन चक्र में प्यूपा अवस्था होती नहीं होती है? नहीं जरूर ध्यान देंगे। तो आंसर सही होगा इसमें से सी, खटमल या बेड वर्ग में प्यूपा अवस्था नहीं पाई जाती है, जबकि जो मच्छर है, सिल्क मोथ है, तितली में प्यूपा अवस्था पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन निर्माण सतह पर होता है। आंसर सही होगा इसमें से बी, खुरदरे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सतह पर, क्योंकि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार का होता है, चिकना और खुरदरा। जो चिकना होता है उस पर राइबोसोम नहीं पाए जाते हैं, जो खुरदरा होता है उस पर राइबोसोम पाए जाते हैं, और राइबोसोम का कार्य प्रोटीन निर्माण करना होता है, इसलिए इसमें से खुरदरा वाला सही होगा, बी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोस्टील पाई जाती है, किसमें प्रोटोस्टील पाई जाती है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, लाइकोपोडियम में प्रोटोस्टील पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर एस्केरिस मादा एस्केरिस से भिन्न होता है क्योंकि इसमें होती है, क्या होती है? आंसर सही होगा इसमें सी, पेनियल स्पिक्यूल होती है, पेनियल स्पिक्यूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक उपभोक्ता है, प्राइमरी कंज्यूमर्स और शाकाहारी हर्बीवोरस सही होगा इसमें से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब पुंकेसर के तंतु स्वतंत्र होते हैं और परागकोश जुड़े होते हैं, इस अवस्था को क्या कहा जाता है? तो ऐसी अवस्था को जब पुंकेसर के तंतु स्वतंत्र हों, परागकोश जुड़े हों, तो सिंजेनेशियस कहा जाता है, सिंजेनेशियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछलियों का युग है, मछलियों का युग कौन सा है ये बताना है। आंसर सही होगा इसमें से लास्ट वाला, डिवोनियन कल्प मछलियों का युग कहा जाता है, डिवोनियन कल्प को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, अर्धसूत्री कोशिका विभाजन होता है, अर्धसूत्री कोशिका विभाजन किसमें होता है? तो पुष्पकली में होगा, फ्लोरल बड में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्रोसोम बना होता है, एक्रोसोम गॉल्जी काय का बना होता है या गॉल्जी बॉडी का बना होता है। नेक्स्ट, साइक्लोप्स किसका द्वितीयक पोषक है? Cyclops is the secondary host of गिनी कृमि या गिनी वॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्कान नाल प्रणाली पाई जाती है। एस्कान नाल प्रणाली किसमें पाई जाती है? तो आंसर होगा सी, ल्यूकोसोलेनिया में पाई जाती है। आपको बता दें कि एस्कान नाल प्रणाली ल्यूकोसोलेनिया में, साइकान में स्काइफा, ल्यूकान में स्पॉन्जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैक में सोरेडियम, सेफाइलोडियम और इशीडियम साधन हैं किसके? बी वाला, अलैंगिक प्रजनन के, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के। नेक्स्ट, अग्न्याशयी रस के स्रावण को उत्तेजित करने वाला हार्मोन कौन सा होगा? अग्न्याशयी रस को, पेनक्रियाटिक जूस को। आंसर सही होगा इसमें से B, secretin hormone, secretin. Next, क्षण रूपी जीवाणु कहलाते हैं। रॉड से बैक्टीरिया कॉल्ड क्या कहलाएंगे? बैसिलाई कहलाते हैं, बैसिलाई। क्षण रूपी जीवाणु को बैसिलाई कहा जाता है और ये गोलाकार सबसे छोटे जीवाणु होते हैं, या तो अकेले होते हैं या समूह में भी पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, केचुए में हृदय होते हैं, अर्थवार्म प्रोसेस हेड। केचुए में हृदय कितने होंगे? आंसर सही होगा इसमें से बी, चार जोड़े होते हैं, फोर पेयर्स। नेक्स्ट, कार्बनिक यौगिकों का संश्लेषण जीवन का आधार है, यह प्रयोग किसके द्वारा दिया गया था? तो मिलर के द्वारा गया, स्टैनले मिलर के द्वारा। नेक्स्ट, नियोटिनी पाई जाती है, नियोटिनी अवस्था किसमें पाई जाती है? तो एक्सोलोटल लार्वा में नियोटिनी अवस्था पाई जाती है। लास्ट वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है, बेसिडियोकार्प फलन काय है? बेसिडियोकार्प फलन काय, आंसर से होगा डी, अगेरिकस का। नेक्स्ट है, तरुण पत्तियां कुंडलित होती हैं, किसमें होंगी? तो उपर्युक्त सभी में, चाहे वो मार्शेलिया हो, चाहे वो फर्न हो, चाहे का चाहे वो साइकस हो, सभी में तरुण जो पत्तियां होती हैं वो कुंडलित होती हैं। नेक्स्ट, सतही विदलन किसका मुख्य लक्षण है? किसका होगा? तो आंसर सही होगा डी, केंद्र पीतकी अंडा। नेक्स्ट, यकृत कृमि का स्वतंत्र रूप से तैरने वाला सीलिया युक्त लार्वा है, कौन सा होगा? बी, मिरासीडियम होता है, मिरासीडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में पोषण कैसा होता है? तो अमीबा में पोषण होलोजोइक प्रकार का होता है, होलोजोइक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्धसूत्री विभाजन में समजात गुणसूत्रों की जोड़ी बनती है। तो जाइगोटीन अवस्था में समजात गुणसूत्रों की जोड़ी बनती है, जाइगोटीन स्टेज में। नेक्स्ट, प्राणी कोशिकाओं में निम्न में से कौन सा अंतरकोशिकीय संधि का प्रकार है? तो कौन सा होगा? बंधकाय होता है, बंधकाय। नेक्स्ट, चिलगोजा पाया जाता है, चिलगोजा तो चिलगोजा पाइनस जिराल्डियाना में पाया जाता है। नेक्स्ट, जेनरी अपरा पाया जाता है, जोनरी अपरा है, तो इसमें किसमें पाया जाएगा? तो सी वाला ऑप्शन से होगा ए और बी दोनों में, शाकाहारी स्तनियों में और मांसाहारी स्तनियों में दोनों में जोनरी अपरा पाया जाता है। नेक्स्ट है, दो स्तरीय गैस्ट्रुला पाया जाता है। द्वि स्तरीय गैस्ट्रुला किस पे पाया जाता है? तो एम्फीऑक्सिस में द्वि स्तरीय गैस्ट्रुला पाया जाता है। नेक्स्ट है, अंडोत्सर्ग के बाद हार्मोन का स्रावण करने वाली संरचना पैतृक संरक्षण के, तो हिप्पोकैम्पस मछली में पैतृक संरक्षण के गुण पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, रॉबर्ट ब्राउन अपनी किस खोज के लिए जाने जाते हैं? आंसर सही होगा इसमें से बी वाला, केंद्रक की खोज के लिए जाने जाते हैं, न्यूक्लियस। नेक्स्ट है, बहुमूत्र रोग किस रोग, किस हार्मोन की कमी से होता है? बहुमूत्र जो रोग है कौन से हार्मोन की कमी से होगा? तो सी वाला, वैसोप्रेसिन की अगर कमी हो जाती है तो बहुमूत्रता उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा पौधा वातावरणीय जल को अवशोषित कर सकता है? कौन सा पौधा है? तो इसका आंसर सही होगा डी, आर्किड पौधा वातावरणीय जल को अवशोषित कर सकता है। आशा है आप सभी लोगों को TGT 2013 का पूरा पेपर अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।